नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रभजोत, आप देख रहे हैं A to I T YouTube channel. तो स्वागत है आप सभी का Windows टिप्स एंड tricks के एक और नए ट्यूटोरियल में। तो आज के इस वीडियो ट्यूटोरियल में मैं बात करूंगा ऐसी पांच कमाल की कमांड्स के बारे में जो आप यूज़ कर सकते हो अपने Windows के सिस्टम में, और वो काफ़ी यूज़फुल रहने वाली हैं आपके इन फ्यूचर के लिए भी और करंट यूसेज के लिए भी। तो सबसे पहले क्लिक कीजिए Windows के बटन पे और यहाँ पे सर्च कीजिए CMD और इस पर्टिकुलर एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिए रन एज एडमिनिस्ट्रेशन की परमिशन के साथ। तो जैसे ही आप इसे ओपन करोगे और फर्स्ट कमांड में बेसिकली बात करने वाला हूँ Blue डंप की। मोस्टली क्या होता है कि हमारा जो सिस्टम है उसकी जो सी ड्राइव है उसमें काफ़ी सारी करप्ट फाइल्स जो है वो रन हो रही होती हैं, तो इसलिए हमारा जो सिस्टम है कई बार वो Blue डंप का एरर शो कर देता है। तो कैसे हम उसे फिक्स कर सकते हैं, तो आप सिंपली इस तरह से अपना कमांड प्रॉम्प्ट को ओपन कर लीजिए और एंटर कर दीजिए इस पर्टिकुलर कमांड को और सिंपली एंटर पे क्लिक कर दीजिए। ये ऑटोमेटिकली आपके सिस्टम की जो सी ड्राइव है उसमें अगर कोई भी एरर है तो उसको वो ऑटोमेटिकली फिक्स कर देगा। आपने सिंपली यहाँ पे वाई प्रेस करके एंटर कर देना दोबारा से, और अब आपने अपने सिस्टम को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है, तो ऑटोमेटिकली आपकी जो Blue डंप की प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। तो अब बात करते हैं सेकंड कमांड की। तो अगर आपको लग रहा है कि आपके सिस्टम में अभी भी करप्ट फाइल्स अवेलेबल है तो आप सिंपली इस पर्टिकुलर कमांड को एग्जीक्यूट कर दीजिए और ये ऑटोमेटिकली जितने भी आपके सिस्टम में करप्ट फाइल्स हैं वो सारी शो कर देगा। तो चलिए अब बात करते हैं हमारी थर्ड कमांड की। तो Windows को डायरेक्टली आप कमांड प्रॉम्प्ट से भी अपग्रेड कर सकते हैं। आप सिंपली कमांड प्रॉम्प्ट में एंटर कर दीजिए winget upgrade को और सिंपली इसे एंटर कर दीजिए और ये ऑटोमेटिकली आपका जो सिस्टम है उसे अपग्रेड कर देगा। तो जैसा कि यहाँ पे शो हो रहा है कि मेरा जो प्रोसेस है वो सिंपली स्टार्ट हो चुका है, तो सिंपली मैं इसे येस कर देता हूँ और ये ऑटोमेटिकली मेरा जो सिस्टम है उसको अपग्रेड कर देगा। इसके बाद अगर मैं बात करूँ हमारी फोर्थ कमांड की, winget upgrade के साथ लगा दीजिए डैश ऑल, तो हमारे सिस्टम में जितने भी एप्लीकेशंस हैं ये ऑटोमेटिकली उनके जो लेटेस्ट वर्जन्स हैं उनके साथ इनको अपग्रेड कर देगा। तो चलिए अब बात करते हैं हमारी फाइनल फिफ्थ कमांड की। तो सिंपली Windows प्लस आर के बटन पे प्रेस करके आप रन कमांड को ओपन कर लीजिए और रन कमांड में आप सिंपली इस पर्टिकुलर कमांड को पेस्ट कर दीजिए। तो जैसे ही आप इसे एंटर करोगे आपके यहाँ पे कुछ इस तरह का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारे सारे जितने भी लोकल यूजर्स हैं वो सभी हमें शो हो जाएंगे। तो आप चेक कर सकते हैं कि आपके सिस्टम में कितने यूजर्स हैं वो जो लॉगिन है, या फिर कोई यूजर आपके सिस्टम में स्पाई तो नहीं कर रहा, तो आप यहाँ से उन्हें चेक कर सकते हैं। और सिंपली अगर आपको कोई अनऑथराइज यूजर यहाँ पे शो हो रहा होगा तो आप सिंपली इस पर्टिकुलर आइकन पे क्लिक करके उस पर्टिकुलर यूजर को रिमूव भी कर सकते हैं। तो कमेंट सेक्शन में बताइए मुझे कि कैसी लगी आपको ये कमाल की कमांड्स। अगर इसी तरह की और वीडियोस देखना चाहते हो तो आप सिंपली A2IT Online को सब्सक्राइब कर सकते हो और बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं आपको नेक्स्ट ट्यूटोरियल में।
इस वीडियो को लाइक करें, लेटेस्ट टेक्निकल वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल A2IT Online को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें।